हो गया। सारे भाई ना भाई मेरी राम राम, मैं Jagdeep Sharma step up J sir YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूँ। बहुत ज़बरदस्त जगह पर हूँ और इसको हिंदुस्तान का स्वर्ग भी कहा जाता है। बहुत कुछ यहाँ पे इस शब्द के पीछे बहुत कुछ तर्क है, बहुत अर्थ है और गुड शब्द है। हमारे साथ हैं स्वामी अग्निदेव आर्य जी। सर प्रणाम।
नमस्ते जी, प्रणाम।
गुरु जी शब्द ठीक है मेरे ख्याल से। गुरु जी आप कैसे
मैं बहुत बढ़िया हूँ, बहुत अच्छा हूँ।
हैं? मैं लास्ट टाइम आपसे मिला, मैं आपसे मिल के और मैं जब वीडियो बना के चला गया तो आपने बताया भाई यहाँ पे लोग पंद्रह बीस साल लगाए हैं, दूसरे राज्यों से आए हैं।
हाँ जी। हम्म।
तो मेरे दिमाग में एक प्रश्न उठा बाद में, प्रश्न ये उठा कि भाई जो बीस पच्चीस साल आपके पास इस आश्रम में लगाए हैं, अपने माँ बाप की सेवा वो कर नहीं पाते और ऊपर से फिर में माँ बाप भी अपनी छाती पे पत्थर धर के क्यों कर भेज दे।
देखो, माँ बाप तो वो तो कोई कोई भाग्यशाली बात बच्चा होता है जिसके माता पिता स्वयं भेजते हैं, क्योंकि जितने भी गुण होते हैं ना, हर माता पिता चाहता मेरे बालक में ये गुण हो, एक गुण को छोड़ के, और वो गुण ऋषियों ने सबसे ऊंचा गुण बताया है। हर माता पिता चाहता मेरा बेटा सत्य बोले, मेरा बेटा ब्रह्मचर्य पालन करे, मेरा बेटा ईमानदार हो, मेरा बेटा राष्ट्रभक्त हो, सब माता पिता चाहते हैं।
जी।
पर ये बात कोई कोई विरला माता पिता चाहता है कि मेरा बच्चा वैराग्यवान हो, उसको वैराग्य हो। इस बात को कोई नहीं चाहते, सब अपने से जोड़े रखना चाहते हैं कि मेरे घर को संभाले, मेरी संपत्ति को संभाले, या मेरी सेवा करे, मुझे मेरी बुढ़ापे में ये करे, मेरी वो करे।
हम्म।
हर माता पिता यहीं तक सीमित हैं। लेकिन हमारी जो संस्कृति रही है उसमें ये चीज़ें नहीं रही।
जी।
भाई बच्चा हुआ और वो बुढ़ापे तक माता पिता के साथ लगा रहे, वो उसके साथ जुड़ा रहे, ऐसा नहीं रहा।
हम्म।
वो तो सबको समान रूप में देखते थे। कैसे?
हम्म।
हमारी संस्कृति में चार चीज़ें मुख्य मानी गई मनुष्य जीवन के, जो चार भागों में बांटा मनुष्य जीवन को, तो उसमें सबसे पहले था 25 साल तक था ब्रह्मचर्य, फिर 25 के बाद फिर होता था गृहस्थ स्वरूप, फिर 25 तक गृहस्थ आश्रम, फिर 25 का होता था वानप्रस्थ, और फिर 25 का होता था संन्यास।
हम्म। जी।
100 वर्ष की आयु को इन चार भागों में विभाजित किया गया।
जी।
जब नो व्यक्ति 25 वर्ष का होता था, वो गुरुकुल में पढ़ता था, 25 वर्ष तक विद्या ग्रहण करता था।
हम्म।
जब 25 का पढ़ करके तैयार हो जाता था, वो घर आता था, तो आने के बाद उसका विवाह हो जाता था, उसका विवाह संस्कार होता था।
हम्म।
अब जब वो घर आया, घर आने के बाद फिर उसको विवाह हो गया, हाँ, शादी हो गई, फिर उसको हो गए बच्चे।
जी, पच्चीस साल का हो गया, उसकी शादी होगी। जी। हम्म।
बच्चे हुए तो उसके जो बच्चे हुए उसने गुरुकुल भेज दिए।
जब बच्चे गुरुकुल में गए तो 25 साल तक बच्चे पढ़े, तो 25 साल के होने के बाद जब गुरुकुल से बच्चे घर आए तो 25 साल की तो उसकी शादी हुई थी, 25 के उसके बच्चे हो गए हैं, एक दो वर्ष बाद शादी बच्चे भी हुए होंगे, तो लगभग 50 से ऊपर उसकी आयु हो गई है।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
और 50 से आयु ऊपर हुई तो फिर वो किस बच्चे का जैसे ही विवाह करता है उसके बच्चे हो जाता है, तो फिर वो दूसरे आश्रम में प्रवेश कर जाता, तीसरे में बल्कि नहीं, हाँ वानप्रस्थ में, तीस वानप्रस्थ अवस्था में चले गए।
तीसरे में। दादाजी वानप्रस्थ अवस्था में चले गए। जी।
अब उसको अपने बेटे से सेवा लेने का तो मौका मिला ही नहीं। बेटा गुरुकुल से आया तो भाई पिताजी कहाँ की तैयारी होगी, वानप्रस्थ की तैयारी होगी है, तो वानप्रस्थ के लिए चल पड़ता है और फिर वो संन्यास आश्रम की ओर, वानप्रस्थ के बाद संन्यास की ओर चल पड़ता है।
हम्म। पचहत्तर के बाद।
हाँ, तो इसलिए अपने बच्चे से सेवा का तो मौका मिलता ही नहीं, उनकी सेवा तो सभी करते हैं।
हम्म।
मान लो वानप्रस्थी सबके लिए बराबर होते हैं, कोई साधु आ जाए तो सबके लिए बराबर है भाई, तो उनके लिए भी सब बराबर है, और पड़ोसी के लिए भी, हमारे लिए भी सब बराबर हैं। तो इस तरह ये हमारी परंपराएं रही हैं, समानता का, आपसी प्यार प्रेम का इतना बड़ा यहाँ पर रहा है। और देखो सामान्य पशु पक्षियों में भी देखो, एक गाय है, जब उसका बछड़ा बड़ा हो जाता है, वो घास खाने के लायक हो जाता तो माँ लात मारती, कहता अब घास खा, अब दूध नहीं है।
जी। हम्म। हाँ, सही बात है।
बच्चे पशु हैं, पक्षी हैं, कबूतर है, अंडे दे दिए, बच्चे निकल आया, अब उड़ने काबिल तो ठोंग मारे, भाई उड़े, अब यहाँ मत चिपका रहे, अब उड़ जा, उड़ारी ले जा। जिस उद्देश्य के लिए मनुष्य का जन्म हुआ है, माता पिता उसके लिए उसे उडारी देना नहीं चाहते और अपने ही साथ चिपकाए रखते हैं।
हाँ। गुरुजी, प्रश्न ये एक दिमाग में फिर से आ गया, मनुष्य जन्म हुआ क्यों है? राष्ट्र के लिए या मोक्ष प्राप्ति के लिए? मतलब हम क्या मान के चले भाई ये तो ध्येय होना चाहिए।
देखो, मनुष्य जन्म का जो मुख्य उद्देश्य है, यदि हम सामान्य भाषा में अपनी बात करें, सामान्य सा, मतलब अपनी सामान्य अवस्थाओं की बात करें, तो उसका मुख्य उद्देश्य है सुख की प्राप्ति।
जी।
उस सुख की प्राप्ति को शास्त्रों की भाषा में मोक्ष कहा है। मोक्ष का मतलब यानी कि ईश्वर की प्राप्ति कहा है, वो सुख का कहा है।
हम्म।
अब कोई सोचे जी ईश्वर की प्राप्ति से कैसे सुख हो जाएगा?
हम्म।
<laughs> इसको एक छोटी सी बात से आप समझ सकते हैं। एक बच्चा माता पिता के साथ मेले में गया घूमने के लिए, बहुत भारी मेला है, वो मेले में बिछड़ जाता माता पिता से, बच्चा रोने लगता है, उसे माता पिता की याद आने लगती है।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
जब बच्चा रोने लगता है तो लोग उसे देखते हैं, उसे उठाते हैं, उसे खेल खिलौने दिलाते हैं।
हम्म। हम्म।
बच्चा उन खेल खिलौने में घुल मिल जाता है, उनमें वो खेलने लगता है और माता पिता को भूल जाता है। थोड़ी देर बाद जैसे खेलता उनसे मन भरता है, फिर माता पिता याद आते हैं, फिर रोने लगता है, फिर उसे दूसरे दिला देते हैं, थोड़ी देर दूसरों के साथ लगता है, फिर रोने लगता है। यानी कि वो जब तक उसे माता पिता नहीं मिलेंगे ना, तब तक खेल खिलौने कुछ दूर देरी के लिए, कुछ दूर, कुछ समय के लिए कुछ समय के लिए तो उसे शांत कर देंगे, पर स्थायी सुख नहीं दे सकते हो।
क्षण जी। हम्म।
स्थायी उसका रोना रोकना नहीं बंद, स्थायी उसका रोना बंद नहीं कर सकते।
नहीं करो। जी।
ठीक इसी तरह आज जो व्यक्ति है, आज इसे पता ही नहीं बेचारे को मनुष्य जन्म का लक्ष्य क्या है, क्यों मनुष्य जन्म मिला पता ही नहीं।
हम्म।
कहते ना, बस लोग कहते भाई जीवन मिला है तो जीना पड़ेगा, अगर जीवन जहर है तो पीना पड़ेगा। लोग जीवन जी नहीं रहे हैं, लोग जीवन काट रहे हैं, जीवन काट रहे हैं वो,
हाँ, किसी से फ़ोन करके बोले क्या भाई काटा टाइम काटा। हाँ जी।
हाँ जीवन काट रहे हैं। तो इसीलिए आज जो मनुष्य है उसका यही हाल है, उस बच्चे की तरह वो बिछड़ा हुआ है अपने माता पिता से, जिसे पिताओं का पिता है, जिसे हम परम पिता कहते हैं, और जो माताओं का माता है जिसे परम माता कहते हैं। जो परम पिता परमात्मा से बिछड़े हुए हैं, लेकिन कुछ देर हमें खेल खिलौने मिल जाते हैं। अच्छी नौकरी मिल गई, अच्छा व्यापार चल पड़ा, अच्छा हमारा चैनल चल पड़ा, मेरा भी चैनल है, ये सारी चीज़ें उसी में जुड़ी हुई हैं।
सही बात। जी। जी।
तो हम कुछ देर के लिए हमें प्रसन्नता होती है, लेकिन अंतिम कारण क्या है भाई, जब तक उससे नहीं जुड़ेंगे ना, हम वो चीज़ें नहीं प्राप्त कर पाएंगे जो स्थायी सुख है, जिसे मोक्ष कहते हैं।
हम्म हम्म।
जीते जी वो समाधि का सुख कहते हैं और मृत्यु के बाद वो मोक्ष का सुख कहते हैं।
मेरे पास बहुत सारे फ़ोन्स आए जब मैंने लास्ट इंटरव्यू किया आपका, तो उस इंटरव्यू के बाद फ़ोन आए, लोगों ने कहा जी हम भी यहाँ पे बढ़कर पढ़ाना चाहवा, छोड़ना चाहवा, उनको क्या संदेश देना चाहिए, मतलब क्या पढ़ाई वो करवाएंगे यहाँ पे, क्या उनकी सोच है, क्या आप कहना चाहेंगे?
देखो, ये जो गुरुकुल है ये आर्ष गुरुकुल, आर्ष गुरुकुल उसे कहते हैं जहाँ ऋषियों की विद्या पढ़ाई जाती है, ऋषियों के ग्रंथ पढ़ाए जाते हैं। यहाँ पर महर्षि पाणिनि के अष्टाध्यायी और महर्षि पतंजलि का महाभाष्य और निरुक्त आदि यहाँ पढ़ाए जाते हैं। और यहाँ जो पढ़ाए जाते हैं, यहाँ पर नौकर तैयार नहीं होते हैं, भाई हमारी नौकरी लग जाए।
हम्म।
यहाँ नौकर तैयार नहीं होते, यहाँ तैयार होते हैं स्वामी, स्वामी बनते हैं। अब देखो, किसी से पूछो भाई आप नौकर बनना चाहोगे कि स्वामी? हर कोई चाहता था स्वामी बनना, पर उस पर चलना नहीं चाहता कि जी मैं तो स्वामी बनना चाहूँगा। नौकर कोई नहीं कहेगा जी मैं नौकर बनना चाहता हूँ।
हम्म हम्म।
यहाँ स्वामी तैयार किए जाते हैं, और आपने पता ही होगा जो लाल वस्त्रधारी होते हैं वो स्वामी होते हैं। तो नौकर तैयार नहीं होते। यहाँ का उद्देश्य वही है जो मनुष्य जन्म का परम उद्देश्य है, उसकी ओर बढ़ाया जाता है। यहाँ इस गुरुकुल में बड़े बच्चों को लिया जाता है जिनकी आयु चौदह पंद्रह से ऊपर हो।
हम्म।
गुरुकुल निःशुल्क है। यहाँ खाना पीना रहना सहना, यहाँ तक कि ओढ़ना पहनना सब निःशुल्क है। यहाँ कोई पैसा नहीं लिया जाता। यहाँ संख्या लगभग अब सत्तर अस्सी के आसपास है। सत्तर अस्सी का हर रोज इतना भोजन बनना, ये चीज़ें सब ऐसे चलती हैं निःशुल्क ही।
हम्म।
तो जो भी भेजना चाहे, हाँ मैं तो ये कहता हूँ जो हरियाणा वाले हैं इनसे मैं निवेदन करना चाहता हूँ, अपने बच्चों को कम से कम यहाँ ज़रूर भेजें, कम से कम ज़्यादा नहीं तो छुट्टियों में भेजें भाई कुछ दिन के लिए, तो आके उन्हें, हाँ हाँ भाई उन्हें ब्रह्मचर्य की शिक्षा, चरित्र की बातें तो कम से कम मिलें।
हफ्ता दस दिन का कैंप लगाएं। जी।
आजकल बच्चों को पता ही नहीं ब्रह्मचर्य क्या है, चरित्र क्या है। उन्हें और अश्लील चीज़ों का तो पता है, अश्लील वेबसाइट का तो पता है, अश्लील कार्य तो वो सब करते हैं, पर ब्रह्मचर्य नहीं पता क्या होता है। तो ताकि वो इन चीज़ों को जाने, अपनी संस्कृति से जुड़े, अपने ऋषियों से जुड़े, वेदों से जुड़े, शास्त्रों से जुड़े, कम से कम उनको परिचय तो हो। ये हमारे ग्रंथ कौन कौन से, यही नहीं पता है।
एक बार मैंने सर्वे करवाया लोगों से, गायत्री मंत्र बुलाया, उनको गायत्री मंत्र ही नहीं पता।
हाँ, गायत्री मंत्र भी नहीं पता और ना उसका उच्चारण पता है। मतलब बहुत सी चीज़ें हैं उसमें गड़बड़े कर, कर दी जाती हैं।
कर दिया। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो हमारे गुरुजी से मैंने बात करी और बड़ा अच्छा लगा भाई। और जहाँ तक मेरा उद्देश्य है, जहाँ पे राष्ट्रभक्ति की, देशभक्ति की बातें आती हैं, उस काम को लेके तो मैं जोरों शोरों से उठाऊंगा। जबकि मैंने लास्ट टाइम भी कहा था भाई, गुरुकुल जो हमारे कालवा गुरुकुल है, जो बड़ा मशहूर गुरुकुल है, और यहाँ पे देशभक्त क्रिएट किए जाते हैं, बनाए जाते हैं, उनको शिक्षा दी जाती है। और जैसे कि गुरुजी ने बताया कि भाई यहाँ पे बच्चा ने भेजो और ऊपर से यह बात पैसा नहीं लिया जाओगा उनसे, हर चीज़ फ्री है और फिर भी हम नहीं भेजते, ये हमारा दुर्भाग्य है। आपने यह वीडियो किसी लगी, कालवा गुरुकुल के बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में राय दे दियो भाई। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय।